साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। साथियों, आप में से कुछ किसान साथियों के मन में ये डाउट था कि
नई ट्रेंच विधि का गन्ना पुरानी ट्रेंच विधि गन्ने के मुकाबले बरसात और तेज़ हवाओं का सामना नहीं कर सकता। तो साथियों, आज मैं आपको यही दिखाऊंगा कि बरसात और तेज़ हवाओं का सामना किस विधि के गन्ने ने अधिक किया है, नई ट्रेंच विधि का गन्ना अधिक गिरा है या पुरानी ट्रेंच विधि का गन्ना अधिक गिरा है, जिसकी बुवाई सिंगल लाइन ट्रेंच विधि से की जाती है। बरसात और तेज़ हवाओं के बाद भी किस विधि का गन्ना सुरक्षित खड़ा है।
पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा पुरानी ट्रेंच विधि का गन्ना, जिसकी बुवाई सिंगल लाइन ट्रेंच विधि द्वारा की जाती है। किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे ये हमारा गन्ना सिंगल लाइन ट्रेंच विधि का है, जो किसान भाइयों बरसात और तेज हवाओं के कारण बुरी तरह से गिरा पड़ा है। आप देख पा रहे होंगे किसान साथियों, सिंगल लाइन ट्रेंच विधि गन्ने की बरसात और तेज हवाओं ने क्या हालत कर दी है। किसान साथियों, आप देख पा रहे होंगे सारा गन्ना इधर से उधर को बहुत ही बुरी तरह से गिरा पड़ा है। और साथियों, आप ये भी देख पा रहे होंगे ट्रेंच विधि गन्ने पर मिट्टी चढ़ने के बाद हमने अपने इस गन्ने में एक बंधाई भी करा रखी है। किसान साथियों, पुरानी ट्रेंच विधि गन्ने की एक बंधाई और कराई जाएगी। दो लाइनों के गन्ने को आप उसमें एक साथ मिलाकर बंधवाया जाएगा। तो किसान भाइयों, ये था हमारा पुरानी ट्रेंच विधि का गन्ना, जिसकी बुवाई सिंगल लाइन द्वारा की जाती है। किसान दोस्तों, अब मैं आपको दिखाऊंगा नई ट्रेंच विधि का गन्ना। किसान साथियों, इस मकान को आप अच्छी प्रकार से देख लो, ये हमारा वही खेत है जिसमें हमने नई ट्रेंच विधि द्वारा गन्ने की बुवाई की थी। क्योंकि आप में से कुछ किसान भाई ये कहते कि आपने नई ट्रेंच विधि का गन्ना नहीं दिखाया, तो किसान भाइयों आप देख पा रहे होंगे ये हमारा वही मकान है और किसान भाइयों ये हमारा नई ट्रेंच विधि का गन्ना है। किसान साथियों, बरसात और तेज़ हवा चलने के बाद भी हमारा नई ट्रेंच विधि का गन्ना पूरी प्रकार से सुरक्षित खड़ा है। आपको हमारे नई ट्रेंच विधि के इस गन्ने में एक भी गन्ने का मेढ़ा गिरा हुआ नज़र नहीं आएगा। किसान साथियों, इसमें भी हमने मिट्टी चढ़ा रखी है और साथियों हमने अपने इस गन्ने की एक बंधाई भी करा रखी है। किसान भाइयों, आपको बताना चाहूँगा, हमने अपने कुछ खेतों में नई ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई की थी और किसान भाइयों कुछ खेतों में सिंगल लाइन ट्रेंच विधि से गन्ने की बुआई की थी और दोनों ही प्रकार के गन्नों में मिट्टी चढ़ाने के बाद किसान साथियों हमने एक एक बंधाई अपने गन्ने की करा रखी है। तो किसान साथियों, आप देख पा रहे होंगे बरसात और तेज़ हवा चलने के बाद भी नई ट्रेंच विधि का गन्ना पूरी प्रकार से सुरक्षित खड़ा है। आपको गन्ने की किसी भी लाइन में एक भी गन्ने का मेढ़ा झुका हुआ भी नज़र नहीं आएगा। किसान साथियों, आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। किसान साथियों, आप अच्छी प्रकार से देखना, आपको हमारे नई ट्रेंच विधि गन्ने में एक भी गन्ना गिरा हुआ नज़र नहीं आएगा, सारा गन्ना सुरक्षित खड़ा है।
साथ में किसान भाइयों, आपको ये भी बताना चाहूँगा, जब हमने नई ट्रेंच विधि गन्ने पर मिट्टी चढ़ाई थी उस समय बरसात के कारण खेतों की मिट्टी काफ़ी गीली थी, इसलिए किसान भाइयों नई ट्रेंच विधि के गन्ने पर अच्छी प्रकार से मिट्टी भी नहीं चढ़ पाई थी, क्योंकि किसान भाइयों उस समय खेत की मिट्टी इतनी गीली थी कि किसान भाइयों मिट्टी चढ़ाते समय मिट्टी तवों से ही चिपक रही थी, जड़ तक भी अच्छी प्रकार से नहीं जा पा रही थी। फिर भी किसान भाइयों आप देख पा रहे होंगे नई ट्रेंच विधि के गन्ने में आपको एक भी गन्ना गिरा हुआ नज़र नहीं आ रहा होगा। किसान साथियों, आपको बताना चाहूँगा, हम अपने नई ट्रेंच विधि के गन्ने में एक दफ़ा और मिट्टी चढ़ाएंगे। साथियों, आपने कुछ समय पहले मेरी एक वीडियो में देखा होगा, हमने बरसात से पहले नई ट्रेंच विधि के गन्ने में आज से लगभग आठ दस रोज़ पहले ही मिट्टी चढ़ाई थी। किसान भाइयों, वो गन्ना भी पूरी प्रकार से सुरक्षित खड़ा है। लेकिन किसान भाइयों, ये जो आप गन्ना देख पा रहे हो, ये हमारा खेत दो एकड़ का है। इसमें एक दफ़ा ही मिट्टी चढ़ पाई है किसान भाइयों, दूसरी दफ़ा मिट्टी चढ़ानी अभी बाकी है। किसान साथियों, आप देख पा रहे होंगे इस समय गन्ने की लंबाई भी काफ़ी अधिक है। ऐसा नहीं है कि किसान भाइयों कम लंबाई होने के कारण ये गन्ना खड़ा हुआ है। तो किसान भाइयों, आप अच्छी प्रकार से देख पा रहे होंगे ये हमारा वही खेत है जिसमें हमने नई ट्रेंच विधि द्वारा गन्ने की बुवाई की थी। तो साथियों, आशा करता हूँ जो आपके मन में नई ट्रेंच विधि गन्ने को लेकर डाउट था वो पूरी प्रकार से क्लियर हो गया होगा। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दूसरे किसान साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और अभी तक जिन किसान भाइयों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर।